आम बजट पर राजापागर के महिला विधायक प्रतीमा कुमारी ने बताया है कि यह बजट वाध्यम वर्गियों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। उनने इसका विरोध करते हुए कहा है कि इस बजट में जिस प्रकार से लोगों को गुम्राह किया गया है निश्चित तोर पर ऐसे बजट की उमीद सरकार से नहीं थी। मान्य बित मंत्री श्री मतिर नीर्मला सितारामन जी ने जो पेस किया है वो मध्यम वर्ग के लिए बहुत ही निश्चित जनक है चुकि हमें उमीद थी कि करोना के वज़े से जिस तरह से मध्यम वर्गिये लोगों का रुजगार गया है वैसी प्रस्तिती में मध्यम लेक्स में राहत मिलेगा खाने पीने की बस्तुए सस्ता होगी पेट्रॉल और डीजल के दाम घटेंगे लेकिन ये बजट सिर्फ और सिर्फ पुझी पतियों के हित में पेश किया गया है इसे प्रतीत होता है कि देश के जो केंदर सरकार है वो करीब गुरुबों को ख्या नहीं रखती है सिर्फ और सिर्फ पुझी पतियों क्याना